हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज इस वीडियो में हमारे पास आ चुका है Samsung Galaxy A54, जो कि A53 का सक्सेसर है और एक साल के बाद लॉन्च हुआ है। ये phone out of the box one UI 5.1 के साथ आता है, जो कि लेटेस्ट है और features के साथ भरा हुआ है। आज इस वीडियो में ऐसे ही 40 से ज्यादा अमेजिंग features आपको बताने वाला हूं। तो अगर आप इस फोन में इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन सा फीचर सबसे ज्यादा अच्छा लगा। चलिए जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहला फीचर मैं आपको बताना चाहूंगा, ये फोन जो है वो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ आता है, जो कि काफी अच्छे से काम करता है। इसका जो एरिया है वो भी काफी ज्यादा है, तो अगर आप थोड़ा इधर उधर भी फिंगर को प्लेस करते हैं तो वो डिटेक्ट आसानी से कर लेता है। इस फोन में बहुत ही अच्छे विजेट्स भी आपको दिए गए हैं, जैसे कि एक विजेट अगर आप यहां पर देखेंगे, क्लोक का विजेट मैंने सेटअप किया है। इसको अगर मैं चाहूं तो काफी ज्यादा कस्टमाइज कर सकता हूं। डार्क मोड में ये ब्लैक हो जाता है, नॉर्मल मोड में ये इस तरीके का व्हाइट रहता है, और अगर इसको चाहें तो काफी ज्यादा कस्टमाइज इस तरीके से आप कर सकते हैं। Different different options, different different layouts आपको यहाँ पर दिए गए हैं। और इसके अलावा भी यहाँ पर काफी सारे अच्छे विजेट्स हैं, जैसे कि सैमसंग का नोट्स विजेट आप यूज कर सकते हैं, वेदर विजेट भी काफी अच्छा है, स्टेप काउंटर या फिर स्लीप को ट्रैक करने के लिए भी विजेट्स आप यूज कर सकते हैं। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का सपोर्ट भी आपको इस फोन में दिया गया है, हालांकि बाय डिफॉल्ट वो डिसेबल रहता है। तो सेटिंग्स में लॉक स्क्रीन के अंदर आपको जाना है और यहाँ पर आपको एओडी का ऑप्शन मिलेगा। इसको आप यहाँ पर शो ऑलवेज के ऊपर भी सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पर काफी सारे डिफरेंट तरीके के ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे, क्लॉक्स एंड डिजिटल और एनालॉग, या फिर अगर आप इमेजेस यूज करना चाहते हैं, इवन एआर इमोजी और बिट इमोजीज जैसे ऑप्शन भी आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। और ये बिट इमोजीज मैंने दूसरे फोन्स पे यूज किया है दोस्तों, काफी ज्यादा अच्छा ऑप्शन है। एज लाइटिंग या फिर नोटिफिकेशन लाइटिंग भी आप इस फोन में इनेबल कर सकते हैं। उसको भी इनेबल करने के लिए आपको सेटिंग्स में नोटिफिकेशंस के अंदर नोटिफिकेशन पॉपअप स्टाइल में जाना होगा। यहाँ पर आपको एज लाइटिंग स्टाइल का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आपको डिफरेंट तरीके के एज लाइटिंग के ऑप्शंस दिए गए हैं, कुछ ऊपर से यहाँ पर आते हैं और कुछ यहाँ पर साइड वाला जो होता है वो भी ऑप्शन है। और इसका कलर और कुछ और सेटिंग्स भी आप कस्टमाइज कर सकते हैं, जिसके ट्रांसपेरेंसी और ड्यूरेशन भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। क्योंकि ये सैमसंग का एक प्रीमियम स्मार्टफोन है तो इसमें आपको ये एज पैनल्स का सपोर्ट भी दिया गया है, जो कि बजट स्मार्टफोन्स में आपको नहीं मिलता। तो यहाँ पर काफी सारे डिफरेंट तरीके के पैनल्स आप सेटअप कर पाएंगे। और इसकी सेटिंग्स में अगर आप जाते हैं तो इवन यहाँ पर और पैनल्स डाउनलोड करने का ऑप्शन आपको मिलता है। यहाँ पर कुछ पेड वाले पैनल्स भी हैं जो कि मुझे काफी ज्यादा अच्छे लगे, जैसे कि एक कंट्रोल सेंटर का जो पैनल है ये मुझे काफी अच्छा लगा। क्योंकि इस फोन में नोक सिक्योरिटी का सपोर्ट है तो इसमें आपको सिक्योर फोल्डर का ऑप्शन भी मिल जाएगा। अगर आपको बाय डिफॉल्ट यहाँ पर नहीं मिले तो पहले सेटिंग से इसको एनेबल कर देना है, उसके बाद इस तरीके का सिक्योर फोल्डर आप यूज कर सकते हैं। अब ये जो है थोड़ा डिफरेंट तरीके से काम करता है। अगर आप इसमें किसी ऐप को ऐड करते हैं तो फोन जो है उस ऐप का एक क्लोन क्रिएट कर देता है। जैसे कि मैंने व्हाट्सएप यहाँ पर ऐड किया है, ये जो व्हाट्सएप है ये एक डुअल ऐप की तरह काम करता है। यहाँ पर एक दूसरा व्हाट्सएप है। अगर मैं सिक्योर फोल्डर के बाहर से व्हाट्सएप यूज करूंगा तो आप देखेंगे मैंने ऑलरेडी लॉगिन किया हुआ है और ये एक दूसरा व्हाट्सएप है। इवन यहाँ पर फाइल्स, गैलरी, कैमरा, कॉन्टैक्ट्स जैसे ऑप्शंस भी हैं। अगर सिक्योर फोल्डर के अंदर आप कैमरा से कोई फोटो कैप्चर करते हैं तो वो सिक्योर्ड रहेगा, अगर इसके अंदर कोई कॉन्टैक्ट ऐड करते हैं वो भी सिक्योर्ड रहेगा। तो काफी अच्छे तरीके से ये काम करता है। इस सिक्योर फोल्डर की एक और चीज जो मुझे अच्छी लगी वो ये है कि इसको आप काफी ज्यादा कस्टमाइज कर सकते हैं। इसकी ऐप का आइकन आप चेंज कर सकते हैं। सेटिंग्स में अगर आप यहाँ पर कस्टमाइज में जाते हैं तो बहुत सारे डिफरेंट आइकन के ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, ताकि कोई अगर आपके फोन को यूज कर रहा है तो वो पहचान नहीं पाए कि ये एक्चुअली में कोई सिक्योर फोल्डर है और इसके अंदर कुछ जरूरी चीजें हैं। यहाँ पर इवन इसका आप कलर भी चेंज कर सकते हैं, तो काफी अच्छे से इसको कस्टमाइज कर सकते हैं और इसका कुछ और नाम देके इसको हाइड कर सकते हैं। और डुअल ऐप्स का सपोर्ट वैसे भी आपको इस फोन में मिल जाता है, सिक्योर फोल्डर से भी आप यूज कर सकते हैं, लेकिन अगर आप डायरेक्टली सेटिंग्स में एडवांस features के अंदर जाएंगे तो यहाँ पर आपको डुअल मैसेंजर का ऑप्शन मिल जाएगा। तो कोई भी जो Social Media की ऐप है उसमें दो अकाउंट लॉगिन करना चाहते हैं तो ये डुअल मैसेंजर की मदद से आप कर पाएंगे। इवन इनके लिए डिफरेंट कॉन्टैक्ट लिस्ट भी आप सेटअप कर सकते हैं। फ्लोटिंग विंडोज का सपोर्ट भी इस फोन में काफी अच्छा आपको मिल जाता है। आपको बस कोई भी ऐप को ओपन करके रिसेंट्स में जाना है, ऐप के आइकन के ऊपर टैप करना है और ओपन इन पॉपअप व्यू के ऊपर टैप कर देना है। इस तरीके से आपकी जो ऐप है वो पॉपअप व्यू में ओपन हो जाएगी। इसको आप रिसाइज कर सकते हैं और काफी सारे ऑप्शंस हैं यहाँ पर। और इसकी एक और अच्छी चीज ये है कि आप किसी भी ऐप के लिए यूज कर सकते हैं। सेटिंग्स में एडवांस्ड features के अंदर ऐप्स के अंदर अगर आप जाते हैं तो यहाँ पर multi window for all apps को आप सेलेक्ट कर सकते हैं और किसी भी ऐप में उसके बाद इसको यूज कर पाएंगे। और यहाँ पर ऐप्स के अंदर ही इसका एक जेस्चर भी दिया गया है जो कि मुझे काफी अच्छा लगा। स्वाइप फॉर पॉपअप व्यू आप यूज कर सकते हैं। उसके बाद आपको इस तरीके से ऊपर से साइड से इस तरीके से स्वाइप करना है और आपकी ऐप आसानी से आप पॉपअप व्यू में ओपन कर पाएंगे। अब दोस्तों कलर पैलेट्स का ऑप्शन तो आपको काफी टाइम से डिफरेंट फोन्स में मिल रहा है, लेकिन इस फोन में एक और बड़ा ही अच्छा ऑप्शन मुझे दिखा वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर। कलर पैलेट को अगर आप एनेबल करते हैं तो इसके अंदर कलर पैलेट्स को आप आइकन्स के ऊपर भी अप्लाई कर सकते हैं, जिसके बाद आपके सारे ऐप्स के जो आइकन्स हैं वो काफी अच्छे हो जाएंगे, एक डिफरेंट तरीके का लुक आपको दे देंगे। और इस तरीके से जो भी कलर आप सेलेक्ट करते हैं वो कलर पैलेट का ऑप्शन आपका आइकन्स के ऊपर भी इस तरीके से अप्लाई हो जाएगा। इस फोन में एक और नया और बहुत ही यूजफुल फीचर आपको सेटिंग्स में एक्सेसिबिलिटी सेटिंग्स के अंदर इंस्टॉल्ड ऐप्स के अंदर मिलेगा साउंड नोटिफिकेशंस का। आप इस फोन में साउंड नोटिफिकेशंस एनेबल कर सकते हैं, मतलब कि जब भी फोन को कोई साउंड सुनेगा पर्टिकुलर टाइप का तो फोन आपको नोटिफाई कर देगा। जैसे कि घर में अगर आप बैठे हैं, आपको बेल का साउंड का नोटिफिकेशन देना है, आप जनरली ईयरफोन्स वगैरह यूज करते हैं, तो उस टाइम पर अगर आपके घर पे बेल बजेगी तो आपको फोन के ऊपर नोटिफिकेशन आ जाएगा और आपको पता चल जाएगा। ऐसे ही अगर आपके घर पे लैंडलाइन है तो वो जब रिंग करता है उसकी भी नोटिफिकेशन आप अपने फोन के ऊपर ले सकते हैं, या किसी भी टाइप का साउंड आप बस फोन में रिकॉर्ड कीजिए और आपको फोन नोटिफाई करता रहेगा। इस फोन में दोस्तों आपको गुड लॉक और कीज कैफे नाम के features भी मिल जाते हैं, जो कि अगेन सैमसंग के प्रीमियम फोन्स में आपको दिए जाते हैं।
गुड लो के अंदर आपको काफी डिफरेंट डिफरेंट ऐप्स डाउनलोड करने का ऑप्शन मिलता है, जिसकी मदद से आप अपने फोन को काफी ज्यादा कस्टमाइज कर पाते हैं। जैसे कि नोटिफिकेशंस को कस्टमाइज करना है तो नोटिस स्टार आप यूज कर सकते हैं, नेविगेशन बार को कस्टमाइज करना है उसके लिए नेव स्टार का ऑप्शन है, होम स्क्रीन को कस्टमाइज करने के लिए आप होम अप यूज कर सकते हैं। ऐसे ही काफी सारे डिफरेंट ऑप्शंस यहाँ पर हैं और इनमें से ही एक ऑप्शन जो मुझे काफी अच्छा लगता है वो है कीज कैफे का। आप कीबोर्ड को भी काफी अच्छे से कस्टमाइज यहाँ पर कर सकते हैं। यहाँ पर स्टाइल योर ओन कीबोर्ड के अंदर अगर आप जाते हैं तो यहाँ पर आप कलर्स चेंज कर सकते हैं कीज के और बैकग्राउंड के। ऐसे ही आप यहाँ पर इफेक्ट सेटअप कर सकते हैं कि जब भी आप कोई की प्रेस करते हैं तो बैकग्राउंड में कैसा इफेक्ट आ रहा है, की के ऊपर कैसा इफेक्ट आ रहा है और कोई मोशन इफेक्ट आपको दिख रहा है या नहीं। तो इस तरीके से अगर आप यहाँ पर देखेंगे दोस्तों, मैंने ऑलरेडी इसको सेटअप किया हुआ है और काफी अच्छा लुक ये आपके कीबोर्ड को दे देता है। एक और अच्छी चीज यहाँ पर अगर आप देखेंगे आपको सैमसंग का डायलर दिया गया है, जिसकी वजह से आप यहाँ पर ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। यहाँ पर रिकॉर्ड कॉल्स का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, इसके अंदर ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग आप सेटअप कर पाएंगे और कोई भी अनाउंसमेंट इसके अंदर यहाँ पर नहीं होता है। और कॉल्स और डायलर के लिए यहाँ पर और भी काफी अच्छे ऑप्शंस दिए गए हैं, जैसे कि कॉल बैकग्राउंड को आप चेंज कर सकते हैं, कॉल का लेआउट आपको कैसे देखना है उसको आप चेंज कर पाएंगे, एक्चुअल बैकग्राउंड जो है उसमें जो वीडियो या इमेज आपको डिस्प्ले हो रहा है उसको भी आप यहाँ पर काफी अच्छे से कस्टमाइज कर सकते हैं। एक नया और बहुत ही यूजफुल ऑप्शन जो मुझे यहाँ पर देखने के लिए मिला वो है बिक्सबी टेक्स्ट कॉल का। अगर आप चाहें तो आप बिना बोले टेक्स्ट कॉल किसी के साथ कर सकते हैं, मतलब कि जब आपको कोई कॉल आ रही है तो बिक्सबी ऑटोमेटिकली सामने वाले बंदे से पूछेगा कि आपने कॉल क्यों किया है, जो भी उसका रिस्पॉन्स होगा वो आपको टाइप करके आपकी स्क्रीन के ऊपर दिखा देगा। आप खुद अपना जो रिस्पॉन्स होगा उसको टाइप करके सेंड कर सकते हैं, बिक्सबी सामने वाले को बोल के उस रिस्पॉन्स को सुना देगा। तो एक तरीके से सामने वाले के लिए नॉर्मल कॉल ही होगा, लेकिन आपके लिए आप बिना बोले उस कॉल को अटेंड कर पाएंगे। इस फोन में आपको लिंक टू विंडोज का सपोर्ट भी मिल जाता है, जिसका ऑप्शन यहाँ पर आपको क्विक सेटिंग्स में ही मिल जाएगा। अब इसकी मदद से आप अपने फोन को किसी विंडोज पीसी के साथ कनेक्ट कर सकते हैं और अपने फोन को बड़ी ही आसानी से और अच्छे तरीके से पीसी से कंट्रोल कर पाएंगे। इवन नोटिफिकेशंस आप पीसी के ऊपर देख सकते हैं, अपनी फोटोज पीसी के ऊपर देख सकते हैं, कॉल्स भी आप डायरेक्टली पीसी से अटेंड कर सकते हैं और कॉल्स कर भी सकते हैं। तो काफी अच्छा तरीका है अगर आप अपने फोन को पीसी के साथ कनेक्ट करना चाहते हैं। होम स्क्रीन के ऊपर लॉन्ग टैप करके अगर आप यहाँ पर सेटिंग्स में जाते हैं तो आपको हाइड ऐप्स का ऑप्शन भी मिलता है। अगर आप किसी ऐप को बिल्कुल हाइड करना चाहते हैं, वो कहीं भी ना दिखे, तो उसको बस यहाँ से सेलेक्ट करके डन कर दीजिए और वो ऐप आपकी हर जगह से गायब हो जाएगी। इस फोन में आपको एनएफसी का भी फुल फ्लेज सपोर्ट मिल जाता है। सेटिंग्स में कनेक्शंस के अंदर यहाँ पर एनएफसी का ऑप्शन है। इवन कॉन्टैक्टलेस पेमेंट्स आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। अभी के लिए कोई ऐप मैंने इंस्टॉल नहीं किया, लेकिन सैमसंग पे का सपोर्ट भी आपको इस फोन में दिया गया है और गूगल वॉलेट भी आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। एक और चीज मैंने इस फोन में रियलाइज किया दोस्तों, सैमसंग ने इकोसिस्टम बनाने के लिए इसमें काफी सारे ऑप्शंस दिए हैं। सेटिंग्स में कनेक्टेड डिवाइसेस के अंदर आपको ऑटो स्विच बड्स का ऑप्शन मिलता है। जो भी ईयरफोन्स आपने कनेक्ट किए हैं वो डिफरेंट डिवाइसेस के बीच में स्विच होते रहेंगे। अगर आप फोन को विंडोज पीसी या किसी टैबलेट के साथ कनेक्ट कर रहे हैं तो अपने फोन के मैसेजेस और कॉल्स आप दूसरे डिवाइसेस के ऊपर देख सकते हैं। इवन जो भी ऐप आप अपने फोन में यूज कर रहे हैं, अगर आप सैमसंग का टैब को यूज करते हैं उसके ऊपर आप उसको कंटिन्यू कर सकते हैं यूज करना। तो इस तरीके के काफी सारे ऑप्शंस हैं जो कि आपको इकोसिस्टम मेंटेन करने में भी हेल्प करता है। सेटिंग्स में साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर एक बहुत ही यूनिक ऑप्शन आपको वॉल्यूम के अंदर मिलेगा। यहाँ पर थ्री डॉट्स के ऊपर प्रेस करेंगे तो मीडिया वॉल्यूम लिमिट का ऑप्शन है। अगर आपके घर में कोई बच्चा है, आप नहीं चाहते कि वो आवाज को बहुत ज्यादा लाउड करे, तो आप कस्टम लिमिट सेटअप कर सकते हैं कि मैक्सिमम कितना आवाज को सेटअप किया जा सकता है, और इसके लिए आप एक पिन भी एनेबल कर सकते हैं ताकि वो उसको ओवरराइड ना कर पाए और आवाज को ज्यादा ना बढ़ा पाए। एक और बड़ा ही यूनिक ऑप्शन जो मैंने पहली बार किसी फोन में देखा वो वाइब्रेशन इंटेंसिटी के अंदर आपको दिया गया है, vibration sound for incoming calls का। अगर आपने फोन को साइलेंट के ऊपर लगाया है तो वाइब्रेशन के साथ साथ फोन एक वाइब्रेशन साउंड भी प्रोड्यूस करता है जो कि आपको डिस्ट्रैक्ट नहीं करता, इवन अगर आप मीटिंग्स वगैरह में हैं, लेकिन क्योंकि वो एक साउंड है तो आपको आसानी से पता चल जाता है कि आपके फोन के ऊपर वाइब्रेशन हो रहा है और आपको कोई कॉल आ रहा है। यहाँ पर ही साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट्स के अंदर आपको डोल्बी एटमॉस का सपोर्ट भी इस फोन के अंदर दिया गया है। इस फोन में डुअल स्पीकर्स हैं, साउंड जो है उस फोन का काफी ज्यादा अच्छी क्वालिटी का है और यहाँ से आप साउंड को काफी अच्छे से कस्टमाइज कर सकते हैं। इवन इक्वलाइजर का सपोर्ट भी आपको यहाँ पर दे रखा है। और म्यूजिक से रिलेटेड ही एक और बढ़िया ऑप्शन यहाँ पर सेपरेट ऐप साउंड का ऑप्शन भी आपको दिया गया है। अगर आप किसी एक ऐप का साउंड जो है वो किसी दूसरे डिवाइस के ऊपर प्ले करना चाहते हैं वो भी आप इस फोन में कर सकते हैं। जैसे कि सिर्फ आप सॉन्ग्स प्ले कर रहे हैं जो कि आप स्पीकर्स के ऊपर प्ले करना चाहते हैं, बाकी सब साउंड्स अगर कोई कॉल आता है, नोटिफिकेशन आता है, वो फोन के ऊपर ही चलाना चाहते हैं, वो चीज आप इसकी मदद से आसानी से कर पाएंगे। सेटिंग्स में इस फोन में जो थीम्स का ऑप्शन है वो भी मुझे काफी अच्छा लगता है। वैसे तो ये नॉर्मल थीम्स डाउनलोड करने का ऑप्शन है, लेकिन इसमें जो बेस्ट ऑप्शन है वो ये है कि इसमें आपको आइकन पैक्स डाउनलोड करने का ऑप्शन भी मिलता है। उसी के साथ डिफरेंट तरीके के ऑलवेज ऑन डिस्प्लेज भी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। काफी ज्यादा यहाँ पर पेड आपको मिलेंगे, लेकिन टॉप के ऊपर आप अगर फ्री सेलेक्ट कर लेंगे तो यहाँ पर काफी अच्छे फ्री ऑप्शंस भी आपको दिए गए हैं। इस फोन में आपको लॉकडाउन मोड का ऑप्शन भी दिया गया है जो कि बाय डिफॉल्ट डिसेबल है। तो सबसे पहले तो लॉक स्क्रीन सेटिंग्स में सिक्योर लॉक सेटिंग्स के अंदर आपको लॉकडाउन मोड को एनेबल कर देना है। उसके बाद अगर आप पावर की को प्रेस करते हैं तो यहाँ से आप लॉकडाउन मोड को एनेबल कर सकते हैं। अगर आप लॉकडाउन मोड को एनेबल करते हैं तो आपका फोन पूरा लॉकडाउन मोड में चला जाता है, जिसका मतलब है कि आपके फोन पर फेस अनलॉक, फिंगरप्रिंट सेंसर सब काम करना बंद कर देता है। इवन आपको लॉक स्क्रीन के ऊपर कोई नोटिफिकेशंस देखने के लिए नहीं मिलती हैं। एक बार के लिए आपने जो पिन या पैटर्न सेटअप किया है उसके साथ ही आपको फोन को अनलॉक करना पड़ेगा। उसके बाद आपका फोन नॉर्मल तरीके से काम करना शुरू कर देगा। काफी सारे मोशन जेस्चर्स का सपोर्ट भी आपको इस फोन में दिया गया है। सेटिंग्स में एडवांस्ड features के अंदर आपको मोशन जेस्चर्स का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको म्यूट विद जेस्चर्स का ऑप्शन है। आप इनकमिंग कॉल्स और अलार्म्स को इस तरीके से हाथ फोन के सामने रख के म्यूट कर सकते हैं। ऐसे ही पाम स्वाइप टू कैप्चर है, मतलब कि इस तरीके से पाम को अगर आप स्वाइप करते हैं तो आप स्क्रीनशॉट कैप्चर कर सकते हैं। और यहाँ पर double tap to screen on या स्क्रीन ऑफ जैसे features भी आप यूज कर सकते हैं। एक फीचर जो यहाँ पर मुझे बहुत ही अच्छा लगता है वो है keep screen on while viewing का। अगर आप फोन के ऊपर रीडिंग वगैरह करते हैं तो ये फीचर काफी ज्यादा यूजफुल है। ये फीचर को अगर आप एनेबल करते हैं तो फोन का स्क्रीन तब तक बंद नहीं होता जब तक आप अपने फोन की तरफ देख रहे हैं। तो इवन अगर आप फोन को टच नहीं कर रहे, आपने जितना भी टाइम सेटअप किया है वो कंप्लीट हो चुका है, अगर आप फोन की तरफ देख रहे हैं तो फोन का डिस्प्ले बंद नहीं होगा। एडवांस्ड features के अंदर ही यहाँ पर आपको वन हैंडेड मोड का ऑप्शन भी दिया गया है, जिसको एनेबल करने के लिए आपको इस तरीके से नीचे की तरफ स्वाइप करना है। अब ये जो है वो पुराना वाला वन हैंडेड मोड है, मुझे जो है वो नया वाला वन हैंडेड मोड ज्यादा अच्छा लगता है जो कि आईफोन जैसा है, लेकिन ये भी यहाँ पर अच्छा काम करता है और उसको भी आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। एडवांस्ड features के अंदर ही आपको वीडियो कॉल इफेक्ट्स का ऑप्शन भी दिया गया है दोस्तों। इस फोन में किसी भी ऐप से अगर आप वीडियो कॉल्स करते हैं तो आप उसके अंदर डिफरेंट तरीके के इफेक्ट सेटअप कर सकते हैं, जैसे कि बैकग्राउंड को अगर आपको चेंज करना है, कोई इमेज सेटअप करना है, उसी के साथ बैकग्राउंड कलर आपको कोई चूज करना है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस किस ऐप में इसका सपोर्ट आपको मिलेगा। एक और अच्छा फीचर जो इस फोन में आपको दिया गया है वो सेटिंग्स में एक्सेसिबिलिटी के अंदर इंस्टॉल्ड ऐप्स के अंदर आपको वॉइस एक्सेस का मिलता है। इस फोन को अगर आप चाहें तो वॉइस की मदद से कंट्रोल कर सकते हैं। इसको बस आपको इनेबल करना है। उसके बाद अगर आप गो होम बोलेंगे तो फोन होम पे चला जाएगा, गो बैक बोलेंगे तो बैक पे चला जाएगा, शो नोटिफिकेशंस बोलेंगे तो आपको फोन नोटिफिकेशंस दिखा देगा। तो सिर्फ आवाज से आप फोन को कंट्रोल कर पाएंगे। चलिए कैमरा के features भी आपको बता देता हूं दोस्तों। सबसे पहले तो आपको बता दूं कि सैमसंग के जो हाई एंड फोन्स में ऑप्शन आता है सिंगल टेक का फीचर आपको यहां पर भी दिया गया है। इसके अंदर आप इसकी सेटिंग्स भी कुछ कर सकते हैं कि कौन कौन सी वीडियोस या फोटोज आपको इसकी मदद से कैप्चर करना है। तो इस तरीके से अगर आप चाहें तो इसको एनेबल डिसेबल कर सकते हैं। कैमरा के अंदर एक और अच्छा मोड यहाँ पर आपको फन मोड का दिया गया है, जिसके अंदर आपको डिफरेंट तरीके के क्रिएटिव फिल्टर्स देखने के लिए मिलते हैं, जो कि स्नैपचैट के फिल्टर्स हैं बेसिकली, और यहाँ पर डायरेक्टली आपको कैमरा ऐप के अंदर देखने के लिए मिल जाते हैं। इस फोन में अगर आप कोई पोर्ट्रेट फोटो कैप्चर करते हैं तो उसमें काफी डिफरेंट तरीके के बैकग्राउंड इफेक्ट्स एनेबल कर सकते हैं, जैसे कि बैकग्राउंड में ब्लर कितना है उसको आप कम या ज्यादा कर सकते हैं। उसी के साथ यहाँ पर आप स्टूडियो लाइटिंग ऐड कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो कलर इफेक्ट्स भी यहाँ पर डिफरेंट तरीके के एनेबल कर सकते हैं। इवन यहाँ पर सिर्फ बैकग्राउंड के ऊपर अगर आपको किसी तरीके का इफेक्ट लगाना है उसके भी काफी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। इस फोन के कैमरा ऐप की एक और चीज जो मुझे बहुत अच्छी लगती है, अगर आप वीडियो कैप्चर कर रहे हैं तो आपको काफी सारे कंट्रोल्स यहाँ पर मिल जाते हैं, जैसे कि डायरेक्टली अगर आपको अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा के बीच में स्विच करना है, अगर आप वीडियो को बीच में पोस्ट करना चाहते हैं उसका ऑप्शन भी है, वीडियो के साथ साथ आपको फोटोज को कैप्चर करनी है तो वो ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाता है। इवन वीडियो कैप्चर करते करते ही आप फ्रंट कैमरा में भी स्विच कर सकते हैं। मोर के अंदर अगर आप जाते हैं तो यहाँ पर आपको प्रो मोड का सपोर्ट भी मिल जाता है। इवन यहाँ पर वीडियोस के लिए प्रो मोड का सपोर्ट आपको दिया गया है। वीडियोस में प्रो मोड को यूज करके आप एक्चुअली काफी ज्यादा बेहतर वीडियोस कैप्चर कर सकते हैं। और मोर के अंदर ही अगर आप देखेंगे तो आपको स्लो मोशन और सुपर स्लो मोशन वीडियोस जैसे ऑप्शन भी यहाँ पर दिए गए हैं। सुपर स्लो मोशन वीडियोस की मदद से आप काफी स्लो मोशन और काफी अच्छी वीडियोस कैप्चर कर सकते हैं। इस फोन में शटर बटन को अगर आप नीचे की तरफ स्वाइप करते हैं तो इस तरीके से बर्स्ट फोटोज कैप्चर कर सकते हैं और इसको आप चेंज भी कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर कैमरा सेटिंग्स में जाएंगे तो स्वाइप शटर बटन टू आप क्रिएट जीआईएफ के लिए भी इसको यूज कर सकते हैं। और कैमरा सेटिंग्स के अंदर ही एक और ऑप्शन जो मुझे यहाँ पर काफी यूजफुल लगता है वो है शूटिंग मेथड्स का।
आप इस फोन में डिफरेंट डिफरेंट तरीके से फोटोज को कैप्चर कर सकते हैं, जैसे कि आवाज के साथ अगर आप स्माइल, चीज, कैप्चर ये सब बोलते हैं तो आप वीडियो रिकॉर्ड करना या फिर फोटो कैप्चर करना शुरू कर सकते हैं। ऐसे ही आप एक फ्लोटिंग शटर बटन को इनेबल कर सकते हैं या फिर अपना पाम आप इस तरीके से फोन को दिखाकर भी फोटोज या वीडियोज को कैप्चर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अभी के लिए इस वीडियो में यही था। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन सा फीचर सबसे ज्यादा अच्छा लगा। चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप ऐसी और अमेजिंग वीडियोस देखना चाहते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।